आज दोस्तों हमारा जो कॉकरेल का मुर्गा है पूरा सेल होके जा रहा है नागपुर। हमने क्या रेट में बच्चे को सेल करे, बच्चे का जो वजन है टोटल मुर्गे का कितने दिन में कितना वजन आया, कितनी लागत लगी 2000 बच्चे की Poultry फार्मिंग करने में, पूरी डिटेल में समझेंगे तो वीडियो के अंत तक बने रहना। वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है। जो भी भाई चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आप ये जो पोल्ट्री फार्म देख रहे हो, ये दोस्तों पोल्ट्री फार्म हमारे पोल्ट्री फार्म से थोड़े ही दूर में है, मतलब हमारे ही गाँव में है। तो दोस्तों क्या हुआ, हमने जो गाड़ी मंगवाए थे वह 1400 से 1500 बच्चे की गाड़ी बुलाए थे कि ताकि हमारे पास जितना माल है वो पूरा चले जाए। लेकिन गाड़ी आ चुकी थी 2100 से 2200 बच्चे की, तो हमको पूरा माल भरना था। तो दोस्तों मतलब इस फॉर्म का भी हमने थोड़ा बहुत माल भरे, बाकी फिर अपने फॉर्म का से पूरा माल गया। तो हमने जो मुर्गे को दोस्तों सेल करे, हमारा मुर्गा 700 ग्राम से सेल होना स्टार्ट कर दिए थे हमने। टोटल बच्चे को पालने में मैं लागत की बात करूं, पहले दाना बता देता हूं कितना दाना खाया था बच्चे ने। बच्चे ने दाना खा लिया था दोस्तों सौ बेग, 2000 की लौट थी, जिसमें से 200 बच्चा करीब हमारा मर चुका था। हमें उतना अंदाज पता नहीं था कितना बच्चा मरा। 200 बच्चा करीब हमारा मर चुका था। टोटल हमारा जो माल निकला है 1830 बच्चा हमारा टोटल मुर्गा निकला है। बच्चे ने 100 बेग दाना खा चुका था। 700 ग्राम से हमने माल बेचना स्टार्ट कर दिए थे चिल्लर में। हमने दोस्तों जब माल बेचे उस टाइम रेट चल रहा था एक सौ चौरासी रुपये, जिसमें से पाँच माइनस में हमारा मुर्गा जा रहा था। तो एक सौ उन्नासी रुपये में हमारा दोस्तों लगभग हज़ार बच्चा सेल हो चुका था। बाकी जो कुछ बच्चा है हमारा एक सौ चौहत्तर रुपये में सेल हुआ था। और बाकी जो हमने गाड़ी भरे थे दोस्तों, बचा हमारा पास जो माल था वो हमारा एक सौ चौंसठ रुपये में गया था। क्या हुआ दोस्तों, मंडी मतलब डाउन होने वाली थी, हमको ये पहले चार दिन पहले आभास हो चुका था, क्योंकि जिस तरह से दोस्तों मार्केट में जो मुर्गा साइज आ रहा था बड़ा मुर्गे का, अंदर की जो लिफ्टिंग रहती है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन होती जा रही थी, इसलिए हमने मुर्गे को फ़ौरन गाड़ी लगा के सेल कर दी। अभी आप ये जो मुर्गा देख रहे हो, यह दोस्तों जो हमने मुर्गा सेल करे हैं उससे चार दिन का बाद अपने फॉर्म में इस फॉर्म में आया था। तो इसका भी वेट आ चुका है साढ़े नौ सौ ग्राम। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जिस किसी भी farmer bhai के पास कॉकरेल का मुर्गा 800 से 900 ग्राम है तो वह मुर्गे को ना रोके, क्योंकि आगे जाके दोस्तों मंडी काफ़ी डाउन हो सकती है। अब बात कर लेते हैं कि हमें 2000 बच्चे की फार्मिंग करें तो हमें प्रॉफिट कितना हुआ। पचहत्तर दिन में दोस्तों हमारा मुर्गे का साइज एक किलो के लगभग आ चुका था बड़ा मुर्गा। हमने सात सौ ग्राम से मुर्गा चालू कर दिए थे, तो हमारा मुर्गा 700 से 800, 800 से 900, 900 से 1 किलोग्राम ऐसा टोटल माल निकला। लागत लग गई थी, हम लग चुकी थी दोस्तों हमको टोटल दो लाख पाँच हज़ार रुपये की, बीस हज़ार की मेडिसिन, दाना लगा था हमें सौ बेग जो कि होता है एक लाख पचासी हज़ार का, और ऐसा टोटल मिला के दो लाख पाँच हज़ार की लागत लगी थी। और मुनाफा टोटल हमें हुआ दोस्तों नब्बे हज़ार का इस पचहत्तर दिन में। तो ये थी दोस्तों आज की छोटी सी जानकारी, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आई होगी। और कॉकरेल Poultry फार्मिंग की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। हम आपको इसके बारे में डिटेल में जानकारी देते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट।